आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी बीमारी की जो हर घर में लगभग एक आध पेशेंट ऐसा मिल जाता है आपको, और ये आपके घर में ना हो तो आपके रिश्तेदारी में या आप कहीं जाते हैं तो इस तरह की समस्या वाला कोई ना कोई व्यक्ति आपको मिल जाएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं खर्राटे की। इसको इंग्लिश में snoring बोलते हैं। और ये खर्राटे जब किसी को आते हैं तो जिसको आ रहे हैं उसको पता नहीं चलता, लेकिन वो जो हाँ सो रहा होता है उसके पड़ोसियों को पता चल जाता है और वो उन खर्राटों से इतना परेशान हो जाते हैं कि रात को सो नहीं पाते। लेकिन जो खर्राटे ले रहा होता है उसको कुछ पता नहीं चलता और बड़े आराम से सोता है। और सुबह अगर आप उससे बात करेंगे तो वो ये बोलेगा, नहीं मैंने तो खर्राटे नहीं लिए। तो ये नॉर्मल सी बात है, ये हर जगह होती है और ऐसा ही रिएक्ट होता है इसका। इसकी आज हम औषधि की बात करेंगे। इसकी सबसे अच्छी औषधि जो आपके घर में है, हमारे घरों में है, आराम से मिल जाती है, वो है देशी गाय का घी। देशी गाय का घी इसकी बहुत अच्छी दवा है। दो दो बूंद या एक एक बूंद नाक में डालकर सो जाइए। लगातार आप एक हफ्ते तक कर लीजिए, इसका रिजल्ट पहले दिन से आना शुरू हो जाएगा। एक हफ्ते, महीने भर, पंद्रह दिन कर लेंगे तो ये जड़ से ख़त्म हो जाएगी बीमारी और दोबारा खर्राटे की परेशानी नहीं होगी। उन लोगों को काफ़ी परेशानी होगी जिनके पास देशी गाय आसपास नहीं है या जिनको देशी घी बड़ी मुश्किल से उपलब्ध होता है। अगर उनके पास ऐसी प्रॉब्लम है तो वो ऑनलाइन इसको ऑर्डर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर आप इसको ले सकते हैं। उसमें देशी गाय के घी के साथ कुछ अन्य औषधियाँ भी मिलाई गई हैं और यहाँ पर ये छोटे से एक कुटीर उद्योग में तैयार होती है, वो घर पर बनाते हैं, देशी गाय के घी से तैयार करते हैं। बहुत अच्छी औषधि है, जितने लोगों ने उसको यूज़ किया काफ़ी अच्छा रिजल्ट रहा। आप भी इसको यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो आज ही ऑर्डर कर सकते हैं। अगर गाय का घी उपलब्ध है तो वो गाय का घी ले आइए। गाय का घी नहीं मिलता है, आपको कंफर्म है देशी गाय का दूध मिल रहा है तो देशी गाय का दूध ले लीजिए और उस दूध को जमा दीजिए। जमने से जो भी थोड़ा बहुत दही जमेगा उसको मत कर मक्खन निकाल लीजिए। उस मक्खन को गर्म करेंगे तो उसमें इतना घी निकल आएगा जो आपकी नाक में डालने के लिए पर्याप्त होगा। वो घी आपके snoring की समस्या को एकदम से ठीक कर देगा। आपके खर्राटे आने की समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा और आपके पड़ोसी भी अच्छी नींद सो पाएंगे। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काम की रही होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करके चैनल Subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।